नमस्कार, एक बार फिर से उन सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जिन्होंने आज 25 दिसंबर को यूट्यूब पर इलाहाबाद हाई कोर्ट भर्ती ग्रुप डी के लिए कुछ सर्च किया होगा और जिनमें उनके मन में डाउट रहे होंगे कि इसकी रिजल्ट डेट कब तक घोषित होगी और एक सटीक कट ऑफ क्या रह सकती है, जिस कट ऑफ पर हमें टाइपिंग के लिए कॉल हो सकती है। दोस्तों, इस प्रकार से अगर आपके मन में डाउट चल रहे थे और आज आपने यूट्यूब पर सर्च किया है तो दोस्तों बिल्कुल जो है आपने एक सही वीडियो पर क्लिक किया है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में चल रहे इन्हीं सभी डाउट्स को एक एक करके पूरी तरह से क्लियर किया जाएगा और आप सभी को सेटिस्फाइड करने का प्रयास भी किया जाएगा। लेकिन उससे पहले प्लीज़ जो है आप हमारे चैनल एजुकेशन न्यूज़ ओनली को सब्सक्राइब कर लें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ से पहले दोस्तों रिजल्ट को लेकर भी अपडेट दे देते हैं। दोस्तों रिजल्ट जो है लगभग एक डेढ़ महीने के प्रोसेस में आने के चांस रहते हैं, तो अपना जो है अपने को एक डेढ़ महीना अपने को रुकना ही पड़ेगा। वही दोस्तों अगर बात करें अपन कट ऑफ के बारे में, देखिए दोस्तों अगर आप यूट्यूब पे कट ऑफ से रिलेटेड कोई भी वीडियो के लिए सर्चिंग करते हैं तो दोस्तों आपका जो विश्वास है ना वो अनुमान में होना चाहिए, एस्टिमेट में होना चाहिए। अगर दोस्तों आपका भरोसा अनुमान में नहीं है तो फिर आप वीडियो को क्यों देख रहे हैं? क्योंकि बहुत सारे बच्चे कट ऑफ जब बताते हैं तो बहुत सारे बच्चे जज करते हैं कि भाई ये क्या कट ऑफ है, कुछ भी बकते हैं, कुछ भी लिख देते हैं। लेकिन दोस्तों आप सोचिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि भाई आप कुछ भी लिख दो, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप अनुमान में अगर आपका बिलीव है तो आप तो, तो ही देखो ना आप, क्योंकि अनुमान तो कैसे भी दिखाया जा सकता है और अनुमान में आपका भरोसा होना चाहिए। अनुमान में अगर भरोसा है तो कुछ भी दिखाया जा सकता है और अगर कुछ भी दिखाया जा सकता है तो आपको सेटिस्फाइड होना चाहिए। फिर भी बहुत सारे बच्चे सेटिस्फाइड होते नहीं हैं, कुछ भी लिखते हैं तो वो उनकी मर्जी है। लेकिन दोस्तों मैं आपको ज़बरदस्ती नहीं बोल रहा हूँ कि आप मेरी वीडियो देखो ही देखो, देखने वाले बहुत है दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं कट ऑफ क्या रह सकती है, मुख्य परीक्षा के लिए कट ऑफ क्या रह सकती है। तो ये बात तो अच्छी है कि सोलह सौ निन्यानवे पद हैं और मेरिट जो आपकी बनेगी वो फर्स्ट एंड सेकंड एग्जाम दोनों को मिला के बनेगी। तो अटेंडेंस लगभग दोस्तों सत्तर परसेंट के करीब अटेंडेंस रही है। तो इसको देखकर जो कट ऑफ है और गुड अटैम्प्ट है दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूँ। हमें ये लगता है गुड अटैम्प्ट जो है वो 68 से 76 क्वेश्चन जो है वो रहने वाले हैं और इजी टू मॉडरेट पेपर का लेवल है, तो इस पेपर के लिए लेवल को देखकर ही जो है एक कट ऑफ बता सकते हैं। दोस्तों ये आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपकी जो कट ऑफ है वो सिक्स सेवेंटी एट से एटी टू तक रह सकती है और यदि ओबीसी में तो आपकी कट ऑफ सेवेंटी सिक्स से एटी तक रह सकती है। और उसी प्रकार अगर मैं अगली कैटेगरी की बात करूं ई डब्ल्यू एस की, तो दोस्तों ई डब्ल्यू एस में जो कैटेगरी है सेवेंटी सिक्स से सेवेंटी एट तक इनकी कट ऑफ जा सकती है। और एस सी के अंदर दोस्तों सेवेंटी टू से सेवेंटी फाइव तक कट ऑफ जा सकती है और एस टी में दोस्तों सिक्सटी फाइव से सिक्सटी एट तक कट ऑफ जा सकती है। इससे अधिक और कम जाने के कोई चांस नहीं बनते हैं। फिर भी दोस्तों अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो मुझे पता है कि आप उल्टा सीधा खुद भी लिखेंगे, लेकिन अगर आप सेटिस्फाइड हैं तो प्लीज़ यार आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके थोड़ा बहुत सपोर्ट बना कर रखें, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड काफ़ी विद्यार्थियों ने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, तो आप भी रखें ताकि हर प्रकार के अपडेट मैं आपको टाइम पे दे सकूं। Thank you दोस्तों, प्लीज़ मेक सपोर्ट। नमस्कार।